हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ दोस्तों आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे। और यहाँ पे देखिए मैं छत पे आई थी पानी डालने के लिए पौधों में, तो सूरज देख रही थी, सूरज अभी तक बिल्कुल भी नहीं निकला है। और कुछ दिन पहले ना फ्रेंड्स हमारे तरफ ना बिल्कुल भी धूप नहीं निकल रहा था, पूरा मतलब दिन भर ना बादल जैसा ही रहता था मौसम। और अभी कुछ दिन से जो है धूप निकल रहा है, लेकिन आज बहुत लेट हो गया है। आज भी बादल वाला मौसम है। और यहाँ पे मैं देख लेती हूँ टंकी में पानी है या नहीं। और अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं हो रहा है, साढ़े छः बज रहा है। तो चलिए अभी मैं नीचे जाती हूँ और कपड़ा भी लाना है। कपड़ा मैं धुल के रखी थी सुबह में ही, तो पाँच बजे या छः बजे उठ के ना मैं सबसे पहले कपड़ा धुलने के लिए डाल देती हूँ, क्योंकि लाइट जो है हमारे तरफ ना सुबह सात या साढ़े सात आठ बजे तक काट देता है। तो इसी कारण से तो देखिए यहाँ पे मैं एक बार जो है धुल के रख ली थी और अभी और भी कपड़ा मैं डाली थी मशीन में, ये देखिए तभी ये सब भी धुलेगा। और ये देखिए मतलब ना पैकेट में चेक भी नहीं की थी और यहाँ डाली, मतलब चेक तो की थी लेकिन पैसा नहीं था और निकल गया यहाँ पे पैसा, पूरा मुचड़ा गया था ये। तभी हम इसको सुखा देंगे। देखिए तो ये बीस का नोट है, बहुत ही कम है। और ये गुलाब का फूल ना फ्रेंड्स ये अभी सुबह में ही खिला है, क्योंकि हम लोग रात में जो है देखे थे तो ये कली था और सुबह में खिला, तो इसका खुशबू ना बहुत ही अच्छा है। मतलब अब ये जितना दिन तक रहेगा गुलाब तब तक ये ना खुशबू महकता ही रहेगा। और यहाँ इसीलिए मैं दरवाजे के पास ही रखी हूँ इसको। और देखिए वज़न से भी ना नीचे लटक गया, बहुत ज़्यादा वज़न हो जा रहा है, ऐसे रहना चाहिए था गुलाब को। और अभी और भी कली है तो और भी खिलेगा, ये देखिए। तभी हम नाश्ता बनाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि टाइम भी हो रहा है, आठ बजे बच्चों का स्कूल है। तो फ्रेंड्स मैं आटा वगैरह सब मिला के रखी थी, उसके बाद जो है वो कपड़ा धुलने के लिए चली गई थी। और यहाँ पे देखिए पराठा जो है वो बन गया मेरा। और अभी उनको भी नाश्ता करवा के जल्दी से टिफ़िन पैक कर देती हूँ, नहीं तो फिर लेट हो जाएगा। तो अभी उनके लिए पहले टिफ़िन पैक कर देते हैं, जब तक वो लोग तैयार होके आ जाएंगे फिर उनके लिए खाने के लिए मैं बना देती हूँ। तो इसी तरह से सारा रोटी जो है हम बना लेंगे। और अभी मैं मिल रही हूँ फ्रेंड्स, अभी सुबह का दस बज गया है और मेरा काम जो है आज दिन भर का काम है, मतलब आराम नहीं है। तो मैं यहाँ पे आ गई थी, ये मड़ुआ देख रहे हैं, तो ये मड़ुआ है और ये ना साफ़ करना है और इसमें बहुत ज़्यादा गंदा निकल रहा है, बहुत ज़्यादा। तो आप देख सकते हैं किस तरह से निकल रहा है। और इसे हम ना लगभग नहीं भी तो दस बीस पानी से हम धुले हैं और कचरा तो बहुत ज़्यादा है, ये देखिए इतना सारा कचरा है।
तो इतना हमको साफ़ करने में फ्रेंड्स बहुत पानी का यूज़ करना पड़ा। और अभी हस्बैंड खींच दे रहे तो ये शुरू में ही खींच दिए थे एक बाल्टी और पता चला कि इतना ज़्यादा पानी लगा है तो वो तो काम पे चले गए थे। और उसके बाद जो है मेरा काम स्टार्ट हो गया है तो अभी मैं थोड़ा थोड़ा करके सारा कचरा को निकाल देती हूँ। तो चाहे छन्नी से मैं निकाल रही हूँ क्योंकि जाली वैसा मेरे पास कुछ है नहीं तो मैं सोची इसी से निकाल देते जितना निकलेगा, बाकी जो है पानी डाल के धुलते जाएँगे और बहाते जाएँगे। तो जब मैं पूरा साफ़ करी थी ना फ्रेंड्स तो अभी दिखाऊँगी मैं आप लोगों को कितना रेत निकलता है। ये देखिए, ये नॉर्मली निकला है, इतना नीचे जो बैठा हुआ था उसमें से इतना निकला है और ये बालू है, देख सकते हैं। और अभी देखिए बिल्कुल धो के जो है पूरा साफ़ कर दिए हैं। ये देखिए अभी का पानी आप देख सकते हैं कितना साफ़ है। तो सोचिए कितना कचरा बहा होगा और उसके बाद जो धुलने के बाद मैं यहाँ पे परिया रही थी तो ये ना इस तरह से बर्तन में परियाने से जो कंकड़ है वो निकाले थे, इतना सारा निकला था रेत। तो यहाँ पे जितना फैला हुआ है आप देख सकते हैं, इतना सारा मड़ुआ से रेत निकला है। और अगर हम इसको ऐसे ही धो करके और सुखा देते तो पता चलता कि बहुत ज़्यादा हमको कंकड़ मिलता। लेकिन हम पता था कि इतना रेत है तो परियाना ज़रूरी है तो हम परिया दिए थे। तो पता नहीं आप लोग क्या बोलते होंगे, हम लोग तो उसे परियाना कहते हैं और यहाँ पे छत में फैला दिए थे। उसके बाद फैलाने के बाद मैं नहा धो के रेडी होके ऊपर आ गई थी और अभी एक बच्चा दिखा होगा छत पे तो वो बच्चा ही ना ये जब तक मैं नहा रही थी नीचे तब तक वो छत पे ही था, देख रहा था, क्योंकि कबूतर ना बहुत परेशान कर रहा फ्रेंड्स, अभी भी है। जब तक मैं छत में थी ना तब तक कबूतर भी उड़ रहे थे और ये देखिए अभी आप लोगों को भी दिखाते हैं, उनको लग रहा है कि कोई है नहीं, लेकिन वो उड़ के सीधा हमारे तरफ़ ही आ रहा है। ये देखिए कितना सारा पूरा फौज लेके चल रहा है कबूतर। और मैं जानबूझ के ना कपड़ा भी छत में फैला दी थी ताकि कबूतर ना आए, लेकिन पता चलता है कि बहुत सारा कबूतर आ रहा है। और अभी रहेंगे जब तक अंशु अभी आ जाएगा। वैसे तो टाइम हो गया है अब आने का, आ भी गया है। तो वो लोग ना अभी ऊपर उनको मैं रखूँगी छत पे, क्योंकि आ गया है अभी। तो अभी और अंशु छत में रहेंगे, तब तक मैं खाना खा लेती हूँ। तो नाश्ता मैं सुबह में ही कर ली थी फ्रेंड्स, और अभी खाना जाएँगे खाने के लिए। तो ऐसे तो मेरा जो मड़ुआ है वो सूख गया था, तो मैं उसे मोड़ मार के और फिर नीचे ले आई। और यहाँ पे देखिए ये भी आ गए थे खाना खाने के लिए तो सब लोग बैठे हुए खाना खाने के लिए। और आज ना फ्रेंड्स मैं कुर्थी का दाल बनाई थी। तो ये देखिए, कुर्थी का दाल है और गोभी आलू का सब्ज़ी, चावल और पापड़। तभी हम लोग खाना खाते हैं। तो अभी रूठा हुआ था उसी के लिए ना ये पापड़ छना हुआ था। और चलिए अभी हम खाना खा लेते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद जो है मिलती हूँ मैं आप लोगों से। तो फ्रेंड्स खाना पीना हो गया है और मैं आ गई थी इधर कटहल का पेड़ तरफ़। तो देखिए कितना सारा कटहल लगा हुआ है। तो ये कटहल ना अभी लगा हुआ नहीं है, ये फूल है। तो अभी जितना फूल है वो सारा झड़ जाएगा और जिसको कटहल बनना होगा तो वो मतलब फल रह जाएगा। और इधर अंशु लोग खेल रहे हैं। तो अंशु का साइकिल जो है वो ख़राब है तो आज अंशु को जाना है साइकिल बनाने के लिए। तो मैं उसे याद दिला रही थी चलने के लिए। तो अभी हम लोग निकल गए हैं फ्रेंड्स और अंशु जो है वो साइकिल बनाने के लिए। यहीं सामने में ही थोड़ा सा जो है नट वो टाइट करवाना है, वो करवा लेगा। उसके बाद हम लोग ग्राउंड जाएँगे। तो थोड़ा दूर में ही इधर का ग्राउंड तो अभी हम लोग उधर ही जा रहे हैं। और अभी को देखिए वो सबसे आगे चल रहा है। और इसे बहुत जल्दी है ग्राउंड जाने का, क्योंकि ये थोड़ा दूर में है ना ग्राउंड तो जल्दी जा नहीं पाते। रोड के साइड है ना तो इनको जल्दी जाने के लिए मिलता नहीं है। और ये देखिए, साइकिल का जो चैन है वो टाइट हो गया था। उसके बाद हम लोग ग्राउंड आ गए थे तो यहाँ एक छोटा सा पप्पी है तो ये बहुत ज़्यादा उछल रहा था, डांस कर रहा है। तभी हम लोग इससे ना डरा रहे थे मतलब ये ना हम लोगों को देख के अंदर घुस जा रहा था, ये देखिए, अंशु डरा रहा है तो वो अंदर घुस जा रहा, फिर से दोबारा निकलता भी है। तो अभी हम लोग ना इसी के साथ ना खेलते खेलते इतना सारा टाइम जो है वो पार हो गया था। और अभी हम लोग इधर आ गए तो ये ना फिर से निकल गया था बाहर, जब हम लोग दूर चले गए तो ये बाहर चल गया। ये देखिए, अब इसे डर नहीं लग रहा है, अब ये चल जाएगा। तो हम लोगों को पता नहीं था आज यहाँ पे फुटबॉल फुटबॉल या मैच हो रहा था, नहीं मालूम। तो यहाँ पे ना भीड़ बहुत ज़्यादा था और हम लोग इधर साइड में ही रहते हैं। वैसे तो हम लोग सोचे थे कि ग्राउंड में आज दो तीन राउंड लगा के उसके बाद घर चलेंगे, लेकिन मैच हो रहा था ना तो हम लोग ग्राउंड पे जा नहीं सकते थे, इसी कारण हम लोग इधर पीछे साइड में जो है घूम रहे हैं। और अंशु लोग जो साइकिल चला रहा है तो अभी भी पीछे पीछे दौड़ रहा है, इसका काम ही है वैसा दौड़ना तो ये दौड़ रहा है। तो ज़्यादा देर रुक नहीं पाए थे और बहुत जल्दी शाम हो गया था तो अभी हम लोगों का घर जाने का भी टाइम हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अंधेरा टाइप में लग रहा है।
तो अभी वैसे लेट से आए थे, हम लोगों को आना चाहिए था चार बजे, लेकिन आयुष लोग का ना ट्यूशन था तो वो लोग लेट से आए। फिर किसी दिन आएँगे फ्रेंड्स तो थोड़ा जल्दी आ जाएँगे। तो अभी चलते हैं घर, क्योंकि लेट हो जाएगा फिर घर जाने में भी अंधेला हो जाएगा। और वैसे भी अंधेला हो ही जाएगा क्योंकि अभी तो छः बजने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ और आशा करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स।